असलाम लेकूम मेरा नाम मौम्मद अकरम है और आप देख रहे हैं मेरा यूटूब चैनल केमिस्टी कॉंसेप्ट उमीद है आप सब खेरियस से होंगे आज का जमार टॉपिक है वो है आईसो टॉप्स बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक है और बहुत ही इजी टॉपिक है वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे इंफरमेटिव लगे तो इसे लाइक किजएगा शेयर किजएगा और अगर आप ऐसी ही इंफरमेटिव वीडियो बार बार देखना चाहते हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब जरू किजएगा तो चलते हैं अपने लेक्चर का आवाज करते हैं Isotopes Atoms of the same elements having same atomic number but different mass number are called isotopes एक जिसे elements के जो atoms हैं उनका atomic number same हो लेकिन mass number different हो वो खेलाते हैं isotopes They have same atomic number means number of protons and electrons are same अब यहाँ पे जो same atomic number की बात हो रही है उसका मतलब यह है के Atom के अंदर number of protons और electron की तादात same हो but different number of neutrons यानि के neutrons की तादात बेशक different हो लेकिन protons की और electron की तादात same हो यही atomic number होता है और nucleus के अंदर neutron की तादात बढ़ने से जो है atomic number sorry atomic mass जो है वो chain होता है These elements have same chemical properties due to same electronic configuration इन elements की chemical properties जो हो same होती है electronic configuration की वज़ा से अब यहां पर एक बात जो है समझने वाली है वो क्या है कि इसमें यह बात कह रहे हैं कि इन elements की जानिके isotopes की बात हो रहे हो यह इन elements की जो है chemical properties जो है वो एक जैसी होती है electronic configuration की वज़ा से तो उस वक में atomic number की ही बात कर रहा था atomic mass की बात नहीं कर रहा था but different physical properties due to difference in mass number लेकिन physical properties जो है वो different होती है mass number में फर्क होने की वज़ा से यानि कि physical properties का जो तालुक है अब किससे हुआ यहां पर mass number से हुआ और electronic configuration का तालुक किससे हुआ यहां पर atomic number से अब हमारे पास एक example है isotopes of hydrogen की जो हम अक्सर पढ़ते हैं there are three isotopes of hydrogen hydrogen के तीन isotopes होते हैं these are known as proteum पहला proteum दूसरा deuterium and third pritium यहां पर आप स्क्रीन पर एक diagram देख रहे होंगे जिसके अंदर तीनों isotopes mention हैं हम left to right जाएंगे पहला वाला जो atom है उसके अंदर आप देख रहे होंगे के नहां पर कोई neutron नहीं है लेहाजा इसका जो atomic number है वह बन है चुके proton की तादाद कितनी है वह बन है इसलिए atomic number बन है और atomic mass भी इसका वन है चुके number of proton plus number of neutron यह कहलाता है mass number तो mass number भी इसका वन है और atomic number भी वन है इसा isotope जिसका mass number भी वन हो atomic number भी वन हो उसको हम प्रोटियम भी कहते हैं और यह light water कहलाता है light water होता है जो हम आहम तोर पे daily routing में water इस्तमाल करते हैं next जो हमारा isotope है उसके नदर आप देख रहूंगे के एक neutron का इसाफ़ा हुआ है जो के pink color शो कर रहे है अब यहां पर गया वह proton की तरह तो सेम है लेकिन एक neutron एड़ होने की वज़ा से इसका mass number चेहिए जाने के एक proton हो गया एक neutron हो गया इसलिए इसका atomic mass क्या हो गया टू हो गया लेकिन atomic number इसका सेम ही है इस आइसोटॉप्स को हम ड्यूटियम के नाम से भी जानते हैं और यह हैवी वाटर भी कहलाता है तर्ड की तरह हम बढ़ते हैं तर्ड में क्या है कि दो neutron यहाँ पर add हैं दो pink color के जो circle हैं वह neutron को show कर रहे हैं जबके blue color का circle है वो proton को show कर रहे हैं इसी वज़ा से यहाँ पर atomic mass क्या हुआ एन neutron दो हैं एक proton है तो atomic mass क्या हो गया 3 हो गया proton की तादद अब भी सेम ही है तो इसलिए atomic number चेंग नहीं होगा इस isotopes को हम कहते हैं tritium जो के radioactive के नाम से भी जाना जाता है अब हम बढ़ते हैं एक example है हमारे पास carbon की भी हमारे पास example है जिसके isotopes होते हैं उसकी तरह हम बढ़ते हैं there are three isotopes of carbon carbon के भी तीन isotopes होते हैं the carbon 12 contains six proton and six neutron carbon 12 जो है वो carbon जिसका atomic mass 12 होता है उसके इंदर छे proton होते हैं और छे neutron होते हैं diagram में भी आप देख रहे होंगे के left से right की तरह हम जाएंगे यहां भी left वारा जो atom है उसके इंदर 6 proton है और 6 ही neutron है इसलिए इसका atomic mass क्या हुआ 12 हुआ और atomic number कितना हुआ 6 हुआ next की तरह बढ़ते हैं carbon 13 यह भी isotopes है carbon का जिसमें 6 proton है 6 proton वही है लेकिन number of neutron 1 add हो जाता है इसके इंदर 7 जिसकी वज़ा से इसका atomic mass क्या हो जाता है 6 plus 7 13 third जो isotope है carbon का उसका atomic mass है 14 इसके इंदर contains 6 proton 6 proton होते हैं और 8 neutron होते हैं इसके इंदर इसी तरह जो है इसका atomic mass 14 हुआ और atomic number इसका 6 हुआ carbon 12 is the most abundant 98.89% isotope यानि के carbon जो है जिसका atomic mass 12 है वो बहुत ज्यादा पाया जाने वाला isotope है यानि के 98.89% पाया जाता है naturally हमारे पास एक और example है isotopes की isotopes of chlorine there are two isotopes of chlorine with atomic number 17 and mass number 35 and 37 chlorine के भी दो isotopes होते हैं जिसमें एक isotopes का atomic mass 35 होता है और second isotopes का atomic mass 37 होता है diagram में आप देख रहे होंगे left की तरफ left से हम right की तरफ जाएंगे हम यहां भी same way process है P17 आप देख रहे होंगे वो chlorine जिसका atomic mass 35 है proton 17 है neutron कितने यहां पे 18 है तो इस तरह 17 प्लास 18 कितना हुआ 35 हुआ यानि के पहले isotopes का atomic mass होता है chlorine के वो होता है 35 second वाले के हम बात करते हैं second वाले में भी proton 7 है 17 है neutron यहां पे दो neutron का इदाफा हुआ है N20 है इसी तरह से जब इसको हम sum करते हैं तो इसका atomic mass बनता है 37 अब हमारे पास जो last example है isotopes की जो हमारे syllabus का हिस्सा है वो है isotopes of uranium there are three common isotopes of uranium uranium के आम तोर पर तीन isotopes होते हैं with atomic number atomic number क्या होता है इनका 92 होता है and mass number 234, 235 and 238 respectively निके पहले वाले isotopes का 234 है second वाले isotopes का 235 है third वाले isotopes का 238 है यहां पे भी आप डाइग्राम में देखेंगे तो atomic number जो है वो सेम है लेकिन atomic mass जो है वो बढ़ रहा है हो 234 है 235 है 238 है यह तीनों isotopes जो है radioactive के लाते हैं क्योंकि यह uranium जो है radioactive element है the uranium is found 99% in nature uranium जो है वो 99% पाये जाता है नेसरी तोर पर यह था मेरा आज़का लेक्चर उमीद है आपको समझ आगिया होगा नेक्स वीडियो में नेक्स टॉपिक के साथ इन्शालला पिर आपसे मुलगात होगी जब तक की लिए जाज़त दीजेगा अपना ख्याल रखिएगा और मुझे अपने दौा में याद रखिएगा अल्